Hi guys, welcome to my channel. तो आज की वीडियो हम शॉर्ट एंड क्रिस्प रखेंगे क्योंकि मैं साजिद खान के बारे में बात करने जा रही हूँ, जो उनका ओवर कॉन्फिडेंस है। ओवर कॉन्फिडेंस कि वो फिनाले में जाएँगे। वो सबको ओपन चैलेंज कर रहे हैं आज कि मैं तो फिनाले में जा रहा हूँ, मैं देखता हूँ कि तुम में से कौन मेरे साथ वहाँ पर आएगा। तो उनको अपने ऊपर इतना कॉन्फिडेंस हो चुका है कि भैया मैं तो यहाँ पर हूँ, I am the boss. उन्होंने प्रियंका को, जो एक लड़की हीरोइन है इस घर की, उसको विलन बना दिया, जबकि उनको ये नहीं समझ आ रहा कि जब वो माई ग्लैम जीती है तो इसका मतलब उसको ऑडियंस से कितना प्यार मिल रहा है। मतलब आप कुछ भी नैरेटिव्स घर में बैठे करते हो, आपको लगता है आप अंतर्यामी हो, आपको ये भी पता है घर में क्या अब नेक्स्ट होने वाला है, बाहर क्या हो रहा है, हर चीज की आपको प्रिडिक्शन करनी है फालतू की। आपको लगता है कि शालीन ने अब बहुत एक्टिंग कर ली, now it's time for him to go home. Are you the one who will decide? No, you are not. आपको अपना पता है, ये तो आपकी किस्मत अच्छी थी, आप जब भी नॉमिनेशंस में आते थे एलिमिनेशन होते ही नहीं थे। इस बारी तो फंसे हो, अब देखते हैं क्या होता है। वोट्स तो आप ही को सबसे कम आएँगे, लेकिन देखना यह है कि कम वोट्स के आने पर क्या सच में आप निकलोगे या आपकी जगह कोई और निकलेगा बलि का बकरा बनके, ये भी वक्त बताएगा। आपने सुम्बुल को, जिसको आप कहते हो कि मैं बहुत प्यार करता हूं, अपने बच्चे की तरह रखता हूं, आपने उसको भी प्रैक्टिकल वे में ये बोला है कि भैया हमें सुम्बुल इसलिए चाहिए कि ये हमें खाना बनाकर दे। क्यों भाई, वो आपकी ड्यूटी पर आई हुई है क्या? आपकी हाउस होल्ड हेल्प है? आपने तो उसको भी नहीं छोड़ा। वो डांस करती है, ठीक है, उसके एक्सप्रेशंस आते हैं, एक बारी हँसी आती है, दो बारी आती है, आप तो उसको कितना ज्यादा इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स देते हो यार। Why can't you appreciate her talent? आपकी अपनी ही ग्रुप की लड़की है। निमृत के लिए तो आप बोलते हो कि ये धोखा देगी, शिव के लिए तो आप ये बोलते हो कि आने वाले समय पे वो हमें धोखा देगा। तो आप ऐसा कोई इंसान है जिसकी आप बैक बिचिंग नहीं करते? हर इंसान की आप बैक बिचिंग करते हो। अब्दू ने बात नहीं करी, उसको ऐसा बोला गया है। अब्दू प्रियंका से बात कर ले तो प्रियंका उससे बात कर रही है क्योंकि उसको फुटेज चाहिए, उसको उसके वोट्स चाहिए। Who are you to decide this? Tina Abdu से बात कर रही है, उसको भी फुटेज चाहिए, वोट्स चाहिए। Who are you to decide it? तो ये कोई बात नहीं होती है ना कि आप इतना ज्यादा हर इंसान को डिमीन करेंगे, हर इंसान को कहीं ना कहीं इंसल्ट करेंगे। आज भी जब आपको इतना सा बोल दिया कि आपको नॉमिनेशन से डर लगता है, जो लगता है आपके चेहरे पे आता है, आपको इतनी मिर्ची लग गई कि मैं नहीं डरता हूं, मुझे हर हफ्ते नॉमिनेट करो, मैं किसी से नहीं डरता। प्रियंका आई, आप अंकित को भी बीच में ले आए कि मैं ही था जो अंकित को बोल रहा था कि नॉमिनेशन में उसको एलिमिनेट नहीं करना है, तूने 20 सेकंड लगाए, जिसपे प्रियंका ने बोला आप मेरे को और अंकित को क्यों बीच में ला रहे हो, हमारा क्या लेना देना है आपके इस टॉपिक से। लेकिन उसने एक मुँह पे इनके जवाब दिया कि ऐसा है, मेरी और अंकित की जो दोस्ती है ना, आपकी और अंकित की वैसी दोस्ती कभी भी नहीं थी और हमारी दोस्ती हमेशा ऊपर रहेगी।
यही चीज वो कल जब अपने आप को सुपीरियर दिखाते हुए अब्दू को समझा रहे थे कि तू प्रियंका से, टीना से, खासकर वो प्रियंका के लिए ही बोल रहे थे बात मत कर, they are just you know using you, तो उसने भी बोला don't teach me, I am not a kid, I know what I have to do. इनकी बोलती बंद करवाई और ऐसे ही इनकी बोलती बंद करवानी पड़ेगी, इनका ओवर कॉन्फिडेंस खत्म करवाना पड़ेगा और वो ओवर कॉन्फिडेंस अब जनता करवाएगी क्योंकि अब जनता के हाथ में आया है। अगर मेकर्स देते हैं तो एविक्ट साजिद खान जो होना चाहिए, and I am damn sure हर एक फैंडम इस चीज से खुश होगा। So now it's our time. So guys, आप सबको पता है आपको किसको वोट करना है, वोट करिए और इनको सर को दिखाइए कि ये कोई पब्लिक पर्सन नहीं है, इनको कोई लाइक नहीं कर रहा है। So now it's time for him to say goodbye to Bigg Boss. Let the young players play and make their own game. क्योंकि अगर शिव प्रियंका से बात करता है वो भी इनको बर्दाश्त नहीं होती है, इनकी निमृत मैडम को भी नहीं होती है कि दोस्ती हो रही है। एमसी स्टैन उसकी प्रेस करता है वो भी इनको बर्दाश्त नहीं हो रहा है। मतलब इतना जेलसी यार, काय को। तो ये मुझे लगता है कि अब जो साजिद जी को ये लगता है कि ये आई, मी, माई सेल्फ, ये वाला जो उनका फंडा है ना वो अब खत्म करना पड़ेगा। तो मैं इसीलिए सारे फैंडम्स को बोलने आई हूँ guys, let's do it, all the very best. और अगर आपको मेरे व्यूज, मेरे ओपिनियंस पसंद आते हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और सपोर्ट कीजिए। Thank you.